तो भाई सबसे पहले आप सबको नमस्कार भाई, और गोवा की वीडियो को थोड़ा बहुत प्यार देने के लिए आप सबका धन्यवाद। तो भाई आज कुछ बातें शेयर करने जा रहा हूँ मैं आपके साथ कि गोवा में कैसे गया मैं और कितना खर्चा आया और कहाँ रहा और क्या क्या मतलब experience रहे मेरे गोवा जाने के। तो इस वीडियो में यही मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। तो भाई फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल जब गोवा में गया फ़र्स्ट टाइम तो मेरे को इतना तो पता था कि गोवा का जो टेम्परेचर है वो भाई काफ़ी मतलब काफ़ी नहीं मतलब मुझे लगा कि यहाँ दिल्ली में सर्दी है तो वहाँ तो थोड़ी बहुत आ, हल्की हल्की फुल्की ठंड तो ज़रूर होगी, बट मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि भाई इतनी गर्मी होगी। तो भाई जब मैं गोवा में स्टेशन पे पहुँचा तो मैंने हुडी पहन रखी थी, उस ऊपर से जैकेट भी पहन रखी थी। और भाई जब गोवा में स्टेशन पे मैं उतरा तो भाई एकदम गर्मी से लगी, मैं चलो कोई बात नहीं, होटल जाके नहाएंगे, वहाँ पे जाके चेंज कर लेंगे। भाई रास्ते में सब लोग मेरे को देख रहे घूर के, ये कौन से ग्रह से आ गए भाई, इसने जैकेट पहन रखी और भाई और जिस होटल में मैं रिसोर्ट में मैं रहा था, मतलब जैसे ही मैं रिसोर्ट में गया वहाँ पे बाहर अंग्रेज़ अंग्रेज़ बैठे थे और सब निक्कर में और सैंडो में, और मैं अकेला हुडी में फुल स्लीव और हाफ जैकेट ऊपर से। और भाई वो लोग चौंक गए, भाई ये कौन से, लगता है कोई रशिया से आया है। <laughs> तो खैर उन्हें पूछ नहीं पर देख रहे थे वो कि भाई ऐसे कैसे, चलो समझ गए होंगे वो कि ठंडे एरिया से आया हो, लद्दाख लद्दाख कुल्लू मनाली हिमाचल जो उत्तराखंड से आया हूँ। तो दिल्ली में तो आपको पता ही है ठंड होती है। तो भाई और जो मैंने होटल लिया वो तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ डॉर्मेट्री, और डॉर्मेट्री में था आपका एसी और वाईफाई फ्री, और बहुत ही शानदार था वहाँ का experience. मैंने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वो लोग वहाँ पे जो जितने भी लोग थे ना मोस्टली ड्रग्स ले रहे थे तो और नाच भी रहे थे, तो किसी की वीडियो बनाना सही नहीं है ऐसे, तो इसलिए मैंने नहीं बनाया। बाकी मैं बीचेस पे गया, और बीचेस पे मैं जब गया तो मेरे को इतना मतलब चेहरा मेरा झुलस गया था, अभी तो साफ़ हो गया है क्योंकि मैं क्रीम मेरी मतलब लगा रहा हूँ इसको रिपेयर करने के लिए, तो काफ़ी हद तक ठीक हो चुका है। और भाई जब मैं बीचेस पे गया नहा धो के, तो बीचेस में समुद्र नहीं देखा था मैं को, मेरे लिए एक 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 नया experience था बीचेस में घूमना और समुद्र की लहरें देखना। और अंग्रेज अंग्रेज इतने सारे थे वहाँ पे रशिया में, रशियन लोग arambol बीच में, जो कि एक गोवा का सबसे फेमस बीच है। और भाई हाँ, चेहरे की स्किन मेरी झुलस गई। वहाँ कभी भी आप जाओ ना तो हमेशा अर्ली मॉर्निंग छः बजे से लेके और सुबह दस ग्यारह बजे तक आप घूमो, ठीक है। उसके बाद वापस अपने होटल में आ जाओ जहाँ भी आप ठहरे हो। और भाई फिर उसके बाद शाम को तीन बजे के बाद आप आराम से निकल सकते हो, बट सनस्क्रीन लोशन लगा के, क्योंकि यार स्किन बहुत ज़्यादा जलती है और डैमेज होने के चांसेस है, फिर काफ़ी मुश्किल से ठीक होती है स्किन। पर अंग्रेज़ों की स्किन जो होती है ना, वो इतनी डैमेज नहीं होती उनको, उनकी चेहरी, उनका जो स्किन है वो लाल हो जाती है धूप में। पर हम इंडियन लोगों की स्किन ना काली पड़ जाती है धूप में, पता नहीं क्यों यार, ये भगवान ने क्यों ऐसा श्राप दिया है इंडियन लोगों को कि चेहरा एकदम झुलस जाता है। और बस वहाँ पे खाने पीने की जो भाई, जो मैं तो ड्रिंक करता नहीं हूँ, वहाँ पे ड्रिंक जो दारू वारू पीते हैं उनकी मौज है, क्योंकि ड्रिंक बहुत सस्ती है। और खाने में आपको फ़िश और मतलब खाना ठीक मिल जाएगा आपको। बट ये है कि अगर आप कोई भी खाना खाते हो, स्पेशली वेजिटेरियन खाना, उसमें हर चीज़ में आपको कोकोनट मिलेगा। मैंने वहाँ पे दाल ट्राई की, सब्ज़ी ट्राई की, उसमें भी सब में कोकोनट मिला रखा है। उसमें मैंने बोला भाई क्या मिला रहा है कोकोनट, हर चीज़ में कोकोनट। बोला भाई कोकोनट यहाँ पे हर चीज़ में पड़ता है। बोला चलो ठीक है, ये भी experience है हमको, ठीक है। और भाई स्कूटी आपको मिल जाएगी वहाँ पे चार सौ से स्टार्ट मिल जाएगी, चार सौ रुपये से स्टार्ट है और भाई पाँच सौ छः सौ तक की मिल जाएगी आराम से। बट स्कूटी जब भी लो ना तो लेने से पहले उसकी वीडियोग्राफी कर लेना, ताकि वो बाद में कुछ बोले ना आपको कि भाई ये तोड़ दिया वो तोड़ दिया, ठीक है। बाकी वहाँ के जो लोग हैं, मैंने जहाँ तक experience experience किया, मैंने जहाँ तक गोवा को ऑब्ज़र्व किया, ठीक है, तो वहाँ के लोग अच्छे हैं, हेल्पफुल है। और कहीं पे गंदगी मत करना, वहाँ पे गंदगी करना अलाउड नहीं है, आपको टोक देंगे लोग। और होटल रिसोर्ट भी वही है, पाँच सौ से स्टार्ट है, चार सौ पाँच सौ से स्टार्ट है, और फिर कोई लिमिट नहीं है, लाखों तक है, ठीक है। और भाई और क्या बताऊँ बाकी भाई, मतलब ऑल ओवर ऑल जो experience मेरा रहा गोवा का, वो एकदम फैंटास्टिक रहा, ऑसम। और इस साल मैं फिर से जाऊंगा। और भाई आपको मेरी वीडियो में जो आपने थोड़ा सा प्यार दिखाया भाई, थोड़ा सा और ज़्यादा दिखा दो प्यार, वीडियो को लाइक किया करो भाई, और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर किया करो। अगर कोई भी मेरे चैनल पे पहली बार आ रहा भाई, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो प्लीज़, ठीक है। और शेयर भी कर देना भाई प्लीज़, तो मेरे को मोटिवेट मिलेगा, मैं मैं और अच्छे से मेहनत करूँगा और फिर आगे बढ़ेंगे हम भी, और आप भी आगे बढ़ो, ठीक है। और भाई बाकी आपको कुछ भी पूछना है ना गोवा के बारे में तो पूछ सकते हो मेरे से कमेंट में, मैं आपको ज़रूर इसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और भाई और क्या बता बता सकता हूँ मैं गोवा के बारे में। हाँ, गोवा में ट्रांसपोर्ट की बड़ी दिक्कत है, वहाँ पे ओला उबर नहीं चलती कि आप कैब बुक कर लो या कैब बुक करने बुक कर लो, या फिर वहाँ पे बस स्कूटी ही एक साधन है, बस भी नहीं नहीं चलती, बहुत कम चलती है बस, ठीक है। तो स्कूटी ले लो आप चार पाँच सौ में और घूमते रहो बस, पेट्रोल भी ठीक ही है। और एक और बात, वहाँ पे ना रोड जो है ना वो डबल रोड नहीं है दिल्ली की तरह कि आने जाने के लिए अलग अलग, एक ही रोड है, उसी में ट्रैफिक आता है, उसी में जाता है, तो ये है। और side scene old Goa, south south Goa और north Goa. North Goa north Goa में रुका था मैं arambol बीच के पास, और वो एंड है, गोवा का एंड है, ठीक है। उसके बाद फिर मोरजिम बीच, एसविम बीच और मैंड्रिम बीच, ठीक है, और उसके साथ गोवा, फिर कलंगुट बीच, अंजुना बीच, बागा बीच, ये सब बीचेस पड़ते हैं। तो ये आपको सबको देखने चाहिए और काफ़ी अच्छी हरियाली बहुत है वहाँ पे, बस थोड़ी ह्यूमिडिटी होती है। बेस्ट हाँ बेस्ट जो सीज़न है, बेस्ट जो टाइम है गोवा जाने का वो है अक्टूबर से स्टार्ट कर सकते हो आप, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये फाइव मंथ है। और और हाँ अगर आप जा रहे हो तो आप ऐसा करना कि भाई पहले से बुक कर लेना वो रूम वगैरह, क्योंकि ये ना सीज़न जब पीक पे होता है तो मिलने बहुत मुश्किल आते हैं। अरे मिल जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, ढूँढने से मिल जाएँगे, पर थोड़ा आपको सडनली आप गोवा पहुंचोगे तो एकदम से ढूंढोगे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा, आपका पूरा दिन उसी में खर्च हो जाएगा। तो ये है। बाकी लोग काफ़ी अच्छे वहाँ पे, हेल्पफुल है। और आराम बीच में आपको रशियन बहुत मिल जाएगी, जो कि काफ़ी रोमान मतलब रोमांटिक वाला सीन होता है वहाँ पे। और फ़िश जो खाते हैं उनको भी अच्छा अच्छी फील आएगी वहाँ पे। जो फ़िश है वो हालाँकि रॉ मिर्च जो यहाँ मिल, मिलती है ना मच्छी, वो मच्छी नहीं मिलती वहाँ पे। और उसकी भी मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखी, देख लेना। तो भाई ये वीडियो ज़्यादा लेंथ ही ना हो जाए इसलिए मैं इसे क्लोज़ करता हूँ। वो रात के बज चुके हैं बारह। तो भाई वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल चैनल को। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर करना। और भाई ऐसे ही प्यार दिखाते रहो वीडियो को। तो वीडियो को करता हूँ मैं यह बंद, और मैं भी सोता हूँ और आप भी सोइए। और बस गुड नाइट सबको, राम राम भाई। Thank you, thank you for watching my video.